जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं Asardar Totke. आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं। जब रोज सुबह होने लगे ऐसी बातें तो समझ लें बदलने वाली है आपकी किस्मत। इसे जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel Asardar Totke को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। अब मैं बात करूंगा, जब रोज़ सुबह होने लगे ऐसी बातें तो समझ लें बदलने वाली है आपकी किस्मत। किसी भी व्यक्ति की पैसों से जुड़ी इच्छाएं कब पूरी होंगी, महालक्ष्मी की कृपा कब मिलेगी, यह जानने के लिए ज्योतिष में कुछ संकेत बताए गए हैं। मान्यता है कि जब भी ये संकेत मिलते हैं तो समझ लेना चाहिए कि व्यक्ति को लक्ष्मी की कृपा मिलने वाली है और पैसों की परेशानियां दूर होने वाली हैं। जानिए लक्ष्मी कृपा से जुड़े पंद्रह शुभ संकेत। आइए जानते हैं इन संकेतों के बारे में जो आपकी झोली पैसों से भर देंगे, आपके ऊपर महालक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। पहला, सुबह उठते ही शंख, मंदिर की घंटियों की आवाज़ सुनाई दे तो यह बहुत शुभ संकेत है। दूसरा, यदि जागते ही हमारी पहली नज़र दही या दूध से भरे बर्तन पर पड़े तो इसे भी शुभ संकेत समझा जाता है। तीसरा, यदि किसी व्यक्ति को सुबह-सुबह गन्ना दिखाई दे तो निकट भविष्य में उसे धन संबंधी कार्यों में सफलता मिल सकती है। फोर्थ, यदि किसी व्यक्ति के सपनों में बार-बार पानी, हरियाली, लक्ष्मी जी का वाहन उल्लू दिखाई देने लगे तो समझ लेना चाहिए कि निकट भविष्य में लक्ष्मी कृपा से धन संबंधी परेशानियां दूर हो सकती हैं। फिफ्थ, यदि हम किसी आवश्यक काम के लिए जा रहे हैं और रास्ते में लाल साड़ी में पूरे सोलह श्रृंगार किए हुए कोई स्त्री दिख जाए तो यह भी महालक्ष्मी की कृपा का इशारा ही है। ऐसा होने पर उस दिन कार्यों में सफलता मिलने की संभावनाएं काफ़ी अधिक रहती हैं।
सिक्स, नारियल, शंख, मोर, हंस, फूल आदि चीज़ें सुबह सुबह दिखती हैं तो बहुत शुभ होता है। सेवन्थ, सप्ताह के सातों दिन अलग अलग देवी देवताओं की पूजा के लिए तय किए गए हैं। शास्त्रों के अनुसार शुक्रवार को महालक्ष्मी की पूजा करने पर विशेष कृपा मिलती है। इस दिन यदि कोई कन्या आपको सिक्का दे तो यह शुभ संकेत है। ऐसा होने पर समझ लेना चाहिए कि निकट भविष्य में धन लाभ होने वाला है। एट, यदि घर से निकलते ही गाय दिखाई दे तो यह शुभ संकेत है। गाय सफ़ेद हो तो बहुत शुभ होता है। नाइन्थ, यदि किसी व्यक्ति के सामने में सफ़ेद सांप, सोने के जैसा सांप, सपने में सॉरी, यदि किसी व्यक्ति के सपने में सफ़ेद सांप, सोने के जैसा सांप दिखाई देने लगे तो यह भी महालक्ष्मी की कृपा का इशारा है। ऐसा होने पर निकट भविष्य में कोई विशेष उपलब्धि हासिल हो सकती है। टेंथ, यदि कहीं आते जाते समय कोई सफ़ेद सांप दिखे तो यह शुभ संकेत है। इलेवेंथ, जब आपके घर या ऑफिस में अचानक उल्लू आ जाए तो समझ लेना चाहिए कि आपको भविष्य में कोई बड़ा लाभ होने वाला है। शास्त्रों के अनुसार महालक्ष्मी का वाहन उल्लू है, इसलिए यह घर में आए तो शुभ होता है। ट्वेल्थ, किसी भी शुक्रवार को घर से बाहर निकलते ही कोई छोटी कन्या पानी से भरा हुआ कलश मटका उठाई दिखे तो यह शुभ संकेत है। कलश भरा होगा तो भविष्य में धन लाभ मिलने की संभावनाएँ बन सकती हैं। यदि कलश खाली होगा तो धन संबंधी कार्यों में सावधानी रखनी चाहिए। थर्टीन, यात्रा पर जाते समय धी सीधे हाथ की ओर सांप, बंदर, कुत्ता या कोई पक्षी दिखाई दे तो यह शुभ शुकन है, यात्रा मंगलमय रहती है। फोर्टीन, घर से निकलते ही कोई स्त्री लाल साड़ी और सोलह श्रृंगार किए हुए दिखाई देती है तो यह बहुत ही शुभ संकेत होता है। फिफ्टीन, यदि घर से निकलते ही कोई सफाई कर्मी दिखाई दे तो यह भी शुभ संकेत है। तो दोस्तों, ये थे वो कुछ संकेत जिनसे आपको अंदाज़ा लग जाता है कि आने वाले समय में आपकी किस्मत बदलने वाली है, आप पर धन की वर्षा होने वाली है, लक्ष्मी जी की कृपा आपके ऊपर होने वाली है। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। जब रोज़ सुबह होने लगे ऐसी बातें तो समझ लें बदलने वाली है आपकी किस्मत। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल Asardar Totke को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।